Hello guys, welcome to my channel and I'm technical help So friends, इस वीडियो के अंदर हम लोग जानने वाले हैं कि अगर आपने आपके smart TV के अंदर Wi-Fi connect करना है, Internet connect करना है, वो कैसे करना है तो वीडियो को start करते हैं, start करने से पहले friends अगर आप मेरी channel पर नहीं हैं और पहले बार आए हैं, please subscribe my channel ऐसी बहुत सारी वीडियो आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे हो laptop, desktop, YouTube या फिर किसी भी software में किसी भी type का आपको कुछ भी problem हा रहा है तो friends आपको यहाँ पर हर type का वीडियो मिल जाएगा, तो वीडियो को start करते हैं तो सबसे पहले friends आपको क्या करना है, जो आपका remote है, आपको ले लेना है और यहाँ पर remote के उपर आपको कुछ button का ध्यान रखना है जैसे कि आप यहाँ पर देख पार हो कि यहाँ पर यह circle का type का एक button है यहाँ पर अगर आप यह वाला button प्रेस करते हैं तो right को जाता है और अगर यह वाला button प्रेस करते हैं तो left को जाता है और अगर आप यह वाला down के लिए जाता है और यह वाला आपका आपके लिए जाता है ठीक है तो आपको यह बाते का ध्यान रखना है आपके टीवी के अंदर तो आपको क्या करना है यहां पर आपको कुछ बटन दिख रहे हैं उपर की तरफ ठीक है यहां पर एक settings का option मिलेगा आपको यह वाला यहां पर आपको आने के लिए आपको क्या करना है आपके remote से यहां पर प्रेस करना है और सबसे पहले आपको up वाला बटन दबाना है और यहां पर आपको आगे आगे लेके जाना है देखी जैसे कि मैं यहां पर लेके आगया हूँ settings के उपर और यहां पर आपको settings पर click कर देना है दबा देना है यह remote का button ठीक है यहां पर आपको कुछ options मिलेंगे आपको क्या करना है थोड़ा नीचे की तरफ आना है और यहां पर आपको यहां पर आपको network and internet का option मिल जाएगा यहां पर जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हो अगर आपका यहां पर network and internet का option नहीं मिल रहा है तो हो सकता है जो आपका यह तीवी है यहां पर एक additional settings करके option म लोग क्या करेंगे यहां पर जाएंगे और यहां पर बटन प्रेस कर देंगे बटन प्रेस करते ही अगर आपका यहां पर यह डिशेबल था तो आपको क्या करना है यह वाला यहाँ पर इसको enable करोगे center of which वाला बटन दबाना है आपको तो यह enable हो जाता है और यहाँ पर जितने भी आपके wifi हैं जो भी आपके यहाँ पर यह range में हैं तो यहाँ पर आपको वो show हो जाएगा तो आपको यहाँ पर check करना है कि आप वाला कौन सा है अगर यहाँ पर जादा आपको wifi दिख रहे हैं तो आपको just आना है और यहाँ पर see all का जो यह button है यहाँ पर ले जाकर press कर देना है तो जितने भी आपके यहाँ पर wifi थे इस list के अंदर वो आ जाएंगे आपको क्या करना है यहाँ पर जो आपका wifi है उसको select करना है select करने के बाद आपका यह screen आ जाएगा यहाँ पर यह screen आने के बाद आपको क्या करना है password type करना है तो friends आपको यहाँ पर password type कर देना है आपका जो wifi का password है यहाँ पर मेरा जो password है मैं अभी जल्दी से type कर देता हूँ अगर friends आपका कोई यहाँ पर mistake हो जाता है मालो आपने दो बार P दबा दिया जबकि आपका Wi-Fi के अंदर जो password है उसके अंदर डबल P नहीं है तो उसको cut करने के लिए आपको यह वाला जो यह यहाँ पर cross का sign है यहाँ पर ले जाके सिर्फ आप उसको एक वर press कर देंगे तो यहाँ से वो हट जाएगा ठीक है तो आपको ऐसा check कर लेना है यहाँ पर आपको अगर आपने कोई special character दिखे रखा है तो यहाँ पर 123 जो यह question mark का sign दिख रहा है आपको यहाँ पर press कर देंगे तो आपको यहाँ पर यह button प्रेस चेंज हो जाएंगे आपको यहाँ पर select कर सकते हो कोई अगर आपको यहाँ पर type करना है आप type कर सकते हो यहाँ पर मैंने password टाइप कर दिया है और यहाँ पर जब आपका यहाँ पर password complete हो जाए तो नीचे की तरफ आपको एक arrow का sign मिलेगा आपको क्या करना है यहाँ पर ले जाकर सिर्फ आपको बीच वाला जो यह बटन है यह प्रेस कर देना है तो friends देखें यहाँ पर हमारा टीवी कनेक्ट हो गया है हमारे वाइफाई से जैसे यहाँ पर यह वाइफाई से कनेक्ट हो जाएगा आपका यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा और अभी आप जो भी आपके टीवी के अंदर जो भी आप चलाना चाहते हो YouTube कोई भी वीडियो आप देखना चाहते हो online तो आप यहाँ पर देख सकते हो सो आई होप आप समझ गए होगे कि अगर आपको आपके समार्ट टीवी के अंदर वाइफाई कनेक्ट करना है वो कैसे करना है अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा और हलफू लगा है और इससे आपको कुछ मदद मिला है प्लीज सब्सक्राइब माई चनल वीडियो को लाइक करना शेर करना बैल आइकन दवारा ना बुलेगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूटूब पर व्लोड करूँ उसका नाट्रिक्रेशन अब तक पहुंच जाए थैंक्यू सो मच